हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने जाऊंगी कि लटकन कैसे बनाई जाती है, वो भी बहुत इजी तरीके से बनाई जाती है। प्लीज़ मेरी वीडियो को पूरा देखें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन दबाएं।
हेलो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।
जो मेरा फैब्रिक था उसमें से बीच में ये मैचिंग था, पूरा का पूरा एक फ्लावर बना हुआ था, मैंने उसको निकाल लिया दो फ्लावर्स को। अब हम इसको पूरा राउंड करके जोड़ेंगे और थोड़ी सी जगह हम छोड़ देंगे क्योंकि उसमें हमें वेस्ट कपड़ा भरना है। मैंने कट करके कपड़े रख दिए हैं। अब इसको मैं पलटूंगी इस कपड़े को और पलटने के बाद मैं इसमें जितनी ये जो कत्तर पड़ी है मैं इसमें डालती फील कर दूंगी, इसको भर दूंगी आराम आराम से। मैंने कम डाली है, आप ज़्यादा भी डाल सकते हो। ये बैक लट बैक लटकन है, आप ज़्यादा भी डाल सकते हो। अब जितना पोर्शन खुला था इसे आप सुई से भी बंद कर सकते हो और मशीन से भी कर सकते हो। अब इसको हम बंद करेंगे। इसके बीच में हम इसको जो डोरी है इंसर्ट कर देंगे, डाल देंगे, फिर हम पक्का कर देंगे। हम इसे मशीन से अच्छे से पक्का कर देंगे। अब मैंने उसके बीच में एक मोती भी लगा वो लगा दिया है, एंटीक पीस लगा दिया है। आप चारों तरफ भी लगा सकते हो, इसे और डेकोरेट कर सकते हो। और ये मेरी दूसरी है, इसको हमने इसमें भी मैंने राउंड फैब्रिक लिया है और डोरी में डाल रहे हैं। सबसे कॉर्नर में इस पर हमने लगाना है। हल्की सी नोक निकली हो पर डोरी की ज़्यादा नहीं निकली हो। अब इसे हम टॉप से लेकर नीचे तक हम सिलाई करेंगे और नीचे आने के बाद ऊपर ही पक्का करेंगे और नीचे भी पक्का करेंगे थोड़ा सा। और हम दूसरा लगाएंगे। बिल्कुल पास पास ये जो ट्रायंगल है, लटकन है, पास पास आनी चाहिए, दूर नहीं आनी चाहिए, इसलिए बनाते समय भी पास पास ही रखें, दूर ना करें। तीसरी लटकन भी हम सेम बन, ऐसे ही बनाएंगे। अगर आपको मेरी जो और लटकन चाहते हैं कि मैं और लटकन बताना चाहूँ आपको, बहुत सारे लटकन हैं, अलग अलग स्टाइल के हैं, तो आप मुझे कमेंट करना कि मैं आपको और लटकन बताऊंगी। जैसे स्क्वायर है, ट्रायंगल है और राउंड में भी बहुत सारे हैं, राउंड को डेकोरेट करने के हैं, फ्लावर्स में हैं, तो आप मुझे ज़रूर कमेंट करना, मैं आपको बताऊंगी। अब ये तीनों लटकन मेरी तैयार हो चुकी है। इसे अब हम सीधा कर देंगे। मैंने एक बनाई है, जो इसमें तीन रखी हैं, आप इसमें चार पाँच पाँच भी रख सकते हो और ये बहुत अच्छी लगेगी। इसके बीच में अभी दोनों लटकन मेरी तैयार हो चुकी है। प्लीज़ मेरी वीडियो को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much.